हमारी ज़िंदगी में दूसरों की एप्रिसिएशन का, दूसरों के स्वीकार भाव का हमारी तरफ उसका क्या महत्व है, और अगर दूसरे हमारे एफर्ट्स को, हमारे कार्य को अप्रिशिएट नहीं करते तो हमें क्या करना चाहिए, हमें कैसे उससे डील करना चाहिए। ये एक बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है ज़्यादातर लोग और स्पेशली लेडीज़ को। ये मैंने खुद जो नोटिस किया है अपनी लाइफ में, गर्ल्स, विमेन, लेडीज़, फीमेल्स को ये ज़्यादा इस चीज़ की ज़रूरत होती है कि हम जो भी कार्य करें उसके लिए हमें रिकग्नाइज़ करें हमारे जो पास वाले हैं, या हम ऐसा बोल सकते हैं कि हम अपने आप को दूसरों की नज़रों से खुद को जांचते हैं, या हमारी क्या वर्थ है ये हम दूसरों की नज़रों से जानना चाहते हैं। स्पेशली कुछ दूसरे ऐसे लोग जिनको हम इम्पोर्टेंस देते हैं, जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट हैं। तो हमें लगता है कि अगर वो हमें स्वीकार करेंगे, अगर वो हमारी प्रशंसा करेंगे तब हमारे लिए अच्छा है, और अगर वो नहीं करते हैं तो ये हमारे लिए एक बड़ा परेशानी का कारण बन जाता है। तो आप लोग भी अपने व्यूज़ इसमें रखिएगा। तो मैं जो शेयर करना चाहती हूँ अपने अनुभव से और जो मैंने दूसरों से बात की है, जो मैंने समझा है, जाना है और जो मैंने खुद सीखा है अपनी ज़िंदगी में, उसके लिए मैं अभी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो पहले तो हम आ, समझते हैं कि ये जो एप्रिसिएशन है इसकी शुरुआत कहाँ से होती है। देखो, जब एक बच्चा बहुत छोटा होता है और माँ-बाप का फ़र्ज़ है उसको सिखाना कि क्या सही है और क्या गलत है। और एक बड़ा इम्पॉर्टेंट काम जो पेरेंट्स का होता है वो होता है कि बच्चे को किसी भी डेंजर से बचाना, क्योंकि जो छोटा बच्चा है उसको नहीं पता कि क्या करना है, क्या सही है, क्या गलत है। तो एक जो बहुत सिंपल और हमेशा से जो एक टेक्निक यूज़ की जाती है वो होती है रिवॉर्ड और पनिशमेंट, कि जब भी बच्चा वो कार्य करेगा जो उसके लिए सही है तो उसको रिवॉर्ड मिलेगा। अब वो रिवॉर्ड कुछ भी हो सकता है। वो रिवॉर्ड ये हो सकता है कि माँ उसको दूध दे रही है या माँ उसको खाना दे रही है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि जैसे हम बोलते हैं कई बार गुड बॉय, गुड गर्ल। और कभी भी अगर वो बच्चा कुछ ऐसा कर रहा है जो उसके लिए डेंजरस हो सकता है तो उसको वहाँ पर पनिशमेंट मिलती है। तो ये हमारी जो कंडीशनिंग जो करनी पड़ती है बच्चे को जो पालना होता है उसके लिए बहुत ज़रूरी एस्पेक्ट है रिवॉर्ड और पनिशमेंट का। अब होता क्या है, जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है, एक तो इस टूल को एक तो पेरेंट्स को भी नहीं पता होता कि कब हमें इसको बंद कर देना है, इस टूल का इस्तेमाल करना। और हमारा समाज भी ऐसा है क्योंकि समाज में भी इस टूल का इस्तेमाल होता ही रहता है हर वक्त, तो हमारी एक एक्सपेक्टेशन बन जाती है, मतलब बच्चे की भी एक एक्सपेक्टेशन बन जाती है कि हर समय अब जो वो उसको करना है कार्य, उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बन जाता है कि मुझे इसके लिए अप्रिसिएशन मिलना चाहिए। कि दूसरा मतलब ये क्या हो जाता है, उल्टा काम हो जाता है। पहले आपको ये सिखाने के लिए यूज़ किया जा रहा था, लेकिन आपके लिए वो अप्रिसिएशन ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट, दूसरे का प्रशंसा करना ज़्यादा इम्पोर्टेंट बन जाता है उस काम से ज़्यादा। और ये बच्चे की गलती नहीं है, ये हमारी सामाजिक ही गलती है। मतलब ये गलती भी क्या बोलेंगे, ये बस समझ आता नहीं है और ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो अब क्या होने लगता है, अब आप देखिए, और ये I am sure अगर आप लोग देखोगे आपकी ज़िंदगी का भी अनुभव होगा अपने पेरेंट्स के साथ भी और आपके बच्चों के लिए भी, कि आपके पेरेंट्स ने बहुत सारे कामों में आप जो उनको पसंद है, जो वो चाहते हैं कि आप करें, तो आपको वहाँ पे अप्रिशिएट करेंगे, या तो आपको अप्रिशिएट करेंगे या फिर वो आपको कंपेयर करेंगे ऐसे दूसरे बच्चों से या दूसरे लोगों से कि आपको लगेगा अच्छा तो मम्मी उसको अप्रिशिएट कर रही है, मम्मी को वो अच्छा लग रहा है, तो मतलब मुझे भी ये काम करना चाहिए। तो ज़्यादातर पेरेंट्स का तो स्टडीज़ को लेके होता है, है ना, कि अच्छा उस बच्चे के तो इतने परसेंट मार्क्स आए हैं, तुम्हारे कम आए हैं, देखो वो क्लास में फर्स्ट आया है, देखो उसको मेडल मिला है, देखो इसको ये हुआ है। ये बड़ा ही कॉमन है कंपेयर करना। और यहाँ पे देखो जो पेरेंट्स हैं शायद रियलाइज़ नहीं करते हैं, लेकिन वो एक तरह से बच्चे को मैनिपुलेट कर रहे हैं, वो उसका शोषण कर रहे हैं अगर हम ध्यान से देखें तो, कि वो जो चाहते हैं उस पर उसको चलाने के लिए ये इस चीज़ का इस्तेमाल किया जाता है। और कभी-कभी जो कुछ पेरेंट्स होते हैं वो नहीं भी करते, इसका एक उल्टा प्रभाव भी होता है। देखो ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, इतनी सिंपल चीज़ नहीं है कि कुछ पेरेंट्स इसलिए अप्रिशिएट नहीं करते बच्चों को, उनको लगता है कि हमारा बच्चा बिगड़ जाएगा अगर हमने इसकी तारीफ़ कर दी तो पता नहीं ऐसा ना हो कि ये एफर्ट्स करना बंद कर दे। तो ये अब कौन सा पेरेंट कैसे बिहेव करेगा, दोनों तरह की चीज़ें यहाँ पर हो सकती हैं कि हम अप्रिशिएट नहीं भी करते। अब बच्चे की साइकोलॉजी क्या है, बच्चे का इस चीज़ पे क्या प्रभाव पड़ेगा। कोई बच्चा ऐसा हो सकता है कि जिसको अप्रिसिएशन मिलता ही रहे पेरेंट्स से और उसको पता है कि मुझे ये करना है और ये नहीं करना है, लेकिन क्या वो हमेशा सही रहेगा? नहीं, ज़रूरी नहीं है। क्यों? क्योंकि पेरेंट्स भी कब तक अप्रिशिएट करते हैं, जब तक आप वो कर रहे हो जो वो चाहते हैं। या कोई भी पेरेंट्स की मैंने एक एग्जाम्पल लिया है क्योंकि शुरुआत वहाँ से होती है, लेकिन आगे भी लाइफ में कोई भी आपको अप्रिशिएट, आपकी प्रशंसा क्यों करता है? जब आप वो करते हो जो उनकी एक्सपेक्टेशंस भी मीट होती हैं, जो वो चाहते हैं कि आप करो। और फिर क्या होगा, अगर हम उनके हिसाब से चलेंगे कि ये हमें अप्रिशिएट करते रहें, तो कल को ऐसी भी चीज़ें होंगी जो आप करना चाहते हो लेकिन वो उनकी एक्सपेक्टेशन से नहीं मीट करती, तो वो आपको अप्रिशिएट नहीं करेंगे। तो ये कहीं ना कहीं जाके ये आपको, ये जो अगर आप अप्रिसिएशन पे अटके हैं, ये कहीं ना कहीं जाके आपको दुख देने वाला है ही। एक दूसरा क्या हो जाता है कभी-कभी, जैसे मैंने बोला कि कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो बच्चे को अप्रिशिएट नहीं करते ये सोच के कि ये बिगड़ ना जाए, ये कहीं एफर्ट कम करना ना शुरू कर दे, इसको लगे कि हाँ मुझे तो सब आता है, ऐसा भी सोच होती है। उसमें क्या दिक्कत होती है कि जो बच्चा है वो देख रहा है कि बाकी लोगों के पेरेंट्स उस, उनको अप्रिशिएट करते हैं, बाकी सब लोग ऐसे करते हैं, लेकिन मेरे पेरेंट्स नहीं करते हैं, ये नहीं कर रहे। अब बच्चे को नहीं पता, और बच्चे के लिए ये ही एक बहुत बड़ा इशू बन सकता है, चैलेंज बन सकता है अगर वो बड़ा होकर इन चीज़ों से बाहर ना आए। तो अब घूम फिर के बात कहाँ आती है कि हमें ये देखना है कि हमारी ज़िंदगी में हम कितने डिपेंडेंट हैं दूसरों के अप्रूवल पे, दूसरों के स्वीकार भाव पे। क्या हम इसलिए काम करते हैं कि हमें दूसरों से स्वीकार भाव मिले? हाँ, अच्छा लगता है, ज़रूर अच्छा लगता है। देखो, हमारा मन ऐसा है कि जब भी हमें दूसरे स्वीकार करते हैं या हमें एक्नॉलेज करते हैं, हमें प्रेज़ करते हैं, हमें अच्छी फीडबैक देते हैं, तो ये एक तरह से ऑयलिंग का काम करता है। जैसे हम बोलते हैं ना, कोई भी मशीन अच्छी चलती है अगर उसके अंदर ऑयलिंग पड़ी हुई हो, तो जो एप्रिसिएशन है वो ज़रूर ऑयलिंग का काम करती है और आपके अंदर ज़्यादा एनर्जी आती है, आप ज़्यादा मोटिवेटेड होते हो वो काम करने के लिए, स्पेशली अगर आपको उन लोगों से एप्रिसिएशन मिलता है कि जिनसे आप चाहते हैं। पर यहाँ पे हमें एक और चीज़ समझनी है कि ये एक बहुत शॉर्ट टर्म बेनिफिट होता है। जब तक हम एप्रिसिएशन के लिए, प्रशंसा के लिए काम करेंगे, ये हमें एक छोटे लेवल तक तो हमें ये हेल्प करता है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अगर हम लॉन्ग टर्म में देखें तो ये भी हमारे लिए कभी-कभी एक नेगेटिव हो जाता है, ये ही हमारे लिए एक प्रॉब्लम, एक ऑब्स्टेकल बन सकता है। क्यों? क्योंकि इसका मतलब है अगर मैंने एप्रिसिएशन को अपने काम से ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे दी है, अगर मैंने किसी दूसरे की नज़रों को, वो मुझे कैसे देखता है, अपने काम से या खुद से ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे दी है, तो मैं क्या होगा, मैं हमेशा दूसरे पे डिपेंडेंट रहूँगा। मुझे हमेशा डिपेंडेंसी ये रहेगी कि मैंने क्या किया है, अपना रिमोट दूसरे के हाथ में दे दिया है, दूसरा खुश होगा मेरे मेरे काम से तो मुझे अच्छा लगेगा, और दूसरा अगर नहीं खुश होगा या मुझे नहीं बोलेगा तो मुझे बहुत ख़राब लगेगा।
तो ये जो चीज़ है ये कहीं ना कहीं जाके ये फिर ये आप इस साइकिल से बाहर निकलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो मुझे पता है समाज में, सोसाइटी में ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, थोड़ा बहुत इसका इस्तेमाल करना भी चाहिए, मैं ये नहीं बोलती हूँ, ज़रूर हमें एक्नॉलेज करना चाहिए, अप्रिशिएट करना चाहिए, लेकिन हमें उस पर स्टक नहीं होना चाहिए। स्टक अगर हम हो गए कि हमें चाहिए ही दूसरे से, तो हमारी ही परेशानियाँ बढ़ती हैं और किसी की कोई परेशानी नहीं बढ़ती है। अच्छा, जैसे मैंने बोला कि एप्रिसिएशन एक टूल होता है आपको मैनिपुलेट करने के लिए, और मैं आप लोगों को बताती हूँ कि जैसे मैं कॉरपोरेट में करती हूँ कोचिंग। अब क्या है, देखो, सबको पता है कि अगर किसी को अप्रिशिएट किया जाए तो उनका उनको अच्छा लगता है, उनके लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर आ जाता है आपके लिए, और अगर वो आपसे कुछ चाहते हैं तो आप आराम से उनकी बात मान जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत सारी सिचुएशंस में ऐसा होता है जब मुझे एक असेसमेंट करना होता है, जो भी एग्जीक्यूटिव्स होते हैं कंपनी के, और हम उसमें देखते हैं, मैं चेक करती हूँ कि जो उनकी कॉन्वर्सेशन है, चाहे वो उनकी कॉन्वर्सेशन अपने टीम मेंबर के साथ है या उनकी कॉन्वर्सेशन अपने कॉलीग के साथ है या अपने कस्टमर के साथ है, तो ये कुछ चीज़ें चेक की जाती हैं कि क्या वो उनको एक्नॉलेज करते हैं, क्या वो रिकॉग्नाइज़ करते हैं कि उन्होंने क्या अच्छा काम किया है, और क्या उसके बाद वो उन बातों में वो चीज़ आती है कि नहीं आती है, ठीक है। और बहुत सारे लोग हैं जिनके नेचुरली जिनके बिहेवियर में ये चीज़ें नहीं आती, और स्पेशली जैसे मैं फ़ीमेल्स और मेल्स की बात कर रही थी, ये एक्चुअली में फैक्ट है कि जो मेल्स होते हैं उनके लिए थोड़ा ये अप्रिशिएट करना, एक्नॉलेज करना स्पेशली वर्ड्स में ज़्यादा मुश्किल होता है। जो विमेन होती हैं वो ज़्यादा उस तरह से कम्युनिकेटिव होती हैं इमोशनल पार्ट्स को करने के लिए। तो ये हमने यहाँ पे भी नोटिस किया है। और फिर क्या होता है कि उनको सिखाया जाता है, उनको सिखाया जाता है कि अच्छा आपका टीम मेंबर काम नहीं कर रहा है तो आपने ऐसे बात की थी उससे, तो अगर आप उसको अप्रिशिएट करोगे तो वो ज़्यादा अच्छे से काम कर पाएगा। तो ये चीज़ें सिखा दी जाती हैं और वो कर पाते हैं। लेकिन यहाँ पे बात ये हो रही है, देखो, एक वर्ल्ड को एफिशिएंट बनाने के लिए, आपके काम को एफिशिएंट बनाने के लिए, एम्प्लॉय से ज़्यादा काम निकलवाने के लिए ये चीज़ों का इस्तेमाल होता है, ये ज़रूरी चीज़ें हैं भी, लेकिन हमें ये भी समझना है कि क्या वो सच में सिंसियर है? शायद नहीं, मे बी सिंसियर ना भी हो, क्योंकि आपको पता है कि अगर आप ये ऐसे मीठे चार शब्द बोल दोगे तो सामने वाला थोड़ा सा उस चांसेस काफ़ी बढ़ जाएंगे कि वो खुश हो जाएगा। तो क्या हम चाहते हैं कि हम मैनिपुलेट हो कि दूसरा सिर्फ हमें खुश करने के लिए ऐसे शब्द बोले या करे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को नेचुरली नहीं आता ये सब बोलना। इसका मतलब ऐसा नहीं है कि वो एक्नॉलेज नहीं कर रहे हैं, पर उनके एक्शंस में आता है, उनके वर्ड्स में ये शो नहीं करता है। और जैसे मैंने बोला कि लेडीज़ को ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, उनको लगता है स्पेशली कि हमारे हस्बैंड्स हमें अप्रिशिएट नहीं करते, या हमारे बॉसेस हमें अप्रिशिएट नहीं करते, या हमारे बच्चे हमें अप्रिशिएट नहीं करते, हम इतना सारा काम करते हैं। तो ये जो आपकी रिक्वायरमेंट है हमारी, ये ये भी जायज़ है एक तरीके से, अगर हम समझें कि हमारा समाज कैसा है। लेकिन ये हमें जैसे मैंने बोला, हमें हैंडीकैप भी करता है। तो चॉइस हमारी है, चॉइस बिल्कुल हमारी है कि हमें ये फिर भी एक्सपेक्ट करते रहना है, या फिर दूसरी चीज़ क्या है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप अपना देखो कि ऐसा क्या है, मुझे क्या करना अच्छा लगता है कि अगर मुझे प्रशंसा ना भी मिले, अगर मुझे स्वीकार भाव ना भी मिले, तो भी मैं ये काम करूँगी, तब भी मुझे ये काम करना है। मैं ये काम इसलिए नहीं कर रही हूँ कि मुझे दूसरा बोले कि तुमने बहुत अच्छा काम किया, बल्कि काम करने में ही इतना मज़ा आ रहा है कि ज़रूरत ही नहीं है कि दूसरे का एप्रिसिएशन मिलता है कि नहीं। अगर हम इस पॉइंट पे चले जाते हैं तो वो हमें कहीं ज़्यादा काम आएगा। This specific thing will help you a lot in terms of your own growth. और ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि स्पिरिचुअल लोगों के लिए है, इवन जब हम अगर वर्ल्ड में भी हैं, अपना काम कर रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी स्वधर्म की बात आ जाती है कि क्या मैं वो काम करती हूँ, क्या या क्या मैं वो काम करता हूँ जो मुझे पसंद है, क्योंकि काम करने में ही इतना मज़ा है। क्योंकि अगर मैं दूसरे की एप्रिसिएशन के लिए कोई काम कर रहा हूँ, इसका मतलब मुझे अपने आप में वो काम पसंद नहीं है। तो उस कार्य को ठीक से चुनना, मुझे पता है ये बहुत आसान काम नहीं होता हर एक के लिए, क्योंकि ऑलरेडी हमारा स्ट्रक्चर जो है ना सोसाइटी का, जो हमारा ढांचा है, वो ऑलरेडी इतना इस तरह से बना हुआ है कि हम वो सब काम करते आ रहे हैं या करते रहते हैं ताकि दूसरे हमारे बारे में अच्छा सोचें। कोई दूसरे हमारे लिए इसलिए अच्छा सोचते हैं कि हम पैसा बहुत कमाते हैं, कोई दूसरे हमारे लिए इसलिए अच्छा सोचते हैं कि हम किसी जॉब में बड़ी पोजीशन में हैं, कोई हमारे लिए इसलिए अच्छा सोचता है कि हमने घर बहुत सुंदर बनाया है। तो शायद हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है या नहीं है, लेकिन क्योंकि हमें दूसरों का एप्रिसिएशन मिलता है तो हम उस चीज़ से ज़्यादा कनेक्ट होते हैं, मतलब एप्रिसिएशन के लिए। लेकिन हमारी गलती कहाँ है यहाँ पे कि हम दूसरों पे डिपेंडेंट हो गए हैं अनजाने में।
और वो चीज़, और स्पेशली एक आध्यात्मिक साधक के लिए तो बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर दूसरे का कोई काम है ही नहीं, यहाँ पर सब कुछ आपका अपना है। तो क्या मैं अपने काम ये सोच के, ये देख कर कि मुझे काम में ही इतना मज़ा है, अपना ही अप्रिसिएशन है काम करने का ही, नहीं तो क्या होगा, अलग-अलग लोग अलग-अलग चीज़ों से हमें अप्रिशिएट करेंगे, तो क्या हम उनके हिसाब से चलते रहेंगे? ऐसा तो नहीं होना चाहिए। आपको पता है जब रविंद्रनाथ टैगोर, हम सब जानते हैं कि कितने फेमस हुए थे, लेकिन जब वो पहले अपनी जो पोएम्स लिखते थे, शुरू से ही लिखते आ रहे थे और बंगाली में लिखते थे। इनफैक्ट उनकी जो बुक जिसको नोबेल प्राइज़ मिला था गीतांजलि, वो उन्होंने बंगाली में लिखी थी और तब इन्हें कोई नहीं जानता था। वो बंगाली में छप भी चुकी थी, बंगाल में बिकती भी थी, लेकिन कभी किसी ने उसके बारे में कोई कमेंट नहीं किया, उनके जो कलीग्स थे, कुछ नहीं, कोई नहीं जानता था रविंद्रनाथ टैगोर को। फिर रविंद्रनाथ टैगोर को क्या हुआ, एक बार उन्होंने अपनी वही जो गीतांजलि जो पुस्तक थी उसको उन्होंने इंग्लिश ट्रांसलेट किया। और जबकि ये भी आप लोग जानते हैं, एक तो बंगाली और इंग्लिश मतलब लैंग्वेजेस का ही डिफरेंस है। बंगाली बहुत स्वीट लैंग्वेज है और वैसे भी जिस लैंग्वेज में आप लिखते हैं, जब आप ट्रांसलेट करते हैं, translation will always be a poor version. वो जो चीज़ ओरिजिनल लिखी होती है उसका इफेक्ट कभी नहीं आता। तो जब इन्होंने फिर भी इंग्लिश का ट्रांसलेशन किया था और उसको नोबेल प्राइज़ मिल गया। आप देखिए, ओरिजिनल की तो बात छोड़ दीजिए, ट्रांसलेशन को नोबेल प्राइज़ मिल गया। और जब नोबेल प्राइज़ मिला तो सारे भारत के लोग जो आज तक किसी ने नाम भी नहीं सुना था, जो कोई किसी घास भी नहीं डालते थे, सब के सब आ गए। अब कोई उनको पीएचडी देना चाहता है, कोई उनको ऑनररी डिग्री देना चाहता है, कोई उनको रिकॉग्नाइज करना चाहता है, तो बहुत सारे लोग आए। और कहते हैं कि रविंद्रनाथ टैगोर ने सब कुछ मना कर दिया, हर किसी को मना कर दिया। उन्होंने बोला कि नहीं, क्योंकि उन्होंने कहा कि तुम मुझे आज रिकॉग्नाइज करने नहीं आए हो, मैं तो पहले से था, वो जो मेरी गीतांजलि है जो बंगाली में कहीं ज़्यादा सुंदर है, वो तो कब से पढ़ी है, आज तक किसी ने पढ़ी भी नहीं, बिक रही है वो मार्केट में। लेकिन क्योंकि अभी आप लोग सब नोबेल प्राइज़ को यहाँ पे रिकॉग्नाइज करने आए हो, मुझे नहीं रिकॉग्नाइज करने आ रहे हो, तो बिल्कुल उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया। उन्होंने एक भी डिग्री कोई भी एक्सेप्ट नहीं की। और उन्होंने बहुत क्लियरली बोला, उन्होंने बोला कि अगर अब मैं आपकी डिग्रीज़ को एक्सेप्ट करता हूँ तो ये तो मेरा काम की एक तरह से उसका मैं उसको कम कर दूंगा मेरे काम को, कि आपने मुझे अब जाना है, आप, क्योंकि आप मेरे काम को अभी भी नहीं पहचान रहे हो। तो कहने की बात ये है कि जो दूसरे रिकॉग्नाइज करते हैं उनको नहीं पता क्या है। जो रविंद्रनाथ का काम था वो उन्होंने शायद तब भी रिकॉग्नाइज नहीं किया। तो हम क्यों चाहते हैं कि दूसरे हमें रिकॉग्नाइज करें? क्यों ना हमारा काम अपने आप में ही इतना अच्छा हो, इतना सुंदर हो, हमारी खुशी हो, हमारी खुशी होनी चाहिए कि मैंने जो किया वो बहुत अच्छा किया, बस। एक और चीज़ बताती हूँ इसमें, जैसे अगेन फीमेल्स का जो होता है उनको बहुत अच्छा लगता है कि कोई बोले आई लव you, okay. ये आपने देखा होगा मूवीज़ देख के या जो भी करके एक दिमाग में एक कॉन्सेप्ट हो जाता है। अब अगर किसी लड़के को मैनिपुलेट करना है लड़की को तो बड़ा आसान है, बहुत ही आसान है। और ये सब चीज़ें कॉलेजेस में, इवन यूनिवर्सिटी या वर्क प्लेस में जो ये, जो इन चीज़ों में अच्छे होते हैं, जो थोड़े शातिर होते हैं, उनको पता है कि क्या शब्दों का इस्तेमाल करके लड़की को फुसलाया जाए और फिर उसका मतलब कैसे। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर वो शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसका वो मतलब है ही कि वो करते हैं, नहीं, it can be easily used. तो ये समझना, इस चीज़ की एजुकेशन होना भी बहुत ज़रूरी है। तो अब हमें क्या करना है इसमें, देखिए, अगर हमें ज़रूरत है, हम चाहते हैं फॉर what ever reason हमारी एक ऐसी चाह बन गई हो कि हमें अप्रिसिएशन मिले, कोई हमें अप्रिशिएट करे, उसको समझें, उसको समझने की कोशिश करो कि कहाँ पर गलती हुई है, कहाँ ऐसा क्या कारण है कि मेरी ये एक्सपेक्टेशन बन गई है। और अगर किसी और से भी बनी है, चाहे मेरी एक एक्सपेक्टेशन किसी और से भी है, वहाँ पर भी मैंने क्यों उस दूसरे को अपने से ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे दी है। अगर मैं चाहती हूँ कि let us से मेरा बॉस मुझे रिकॉग्नाइज़ करे, अगर मेरा बॉस मुझे रिकॉग्नाइज़ करेगा तो मेरा काम अच्छा है, तो क्यों मैंने अपने बॉस को इतनी इम्पोर्टेंस दी है? ऐसा क्या है जो मुझे अपने बॉस से चाहिए कि मेरी ये एक्सपेक्टेशन है। तो यहाँ पे अगर हम थोड़ा सा मनन करेंगे, इसके बारे में सोचेंगे, तो हमें कुछ ना कुछ अपने बारे में ज़रूर पता लगेगा। और फिर वहाँ से बेसिकली क्या है, हमारे mind में कुछ आइडियाज़ हैं, कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं, कुछ बिलीफ्स हैं जो बन गए हैं। तो जब हम उन्हें क्वेश्चन करेंगे तभी हम उनसे आगे बढ़ पाएंगे, तभी हम उनसे फ्री हो पाएंगे। ये जो यहाँ पर देखिए, जो भी मैं टॉपिक लेती हूँ, एक तो ठीक है कि लाइफ का है, और जैसे हम, मैं बोलती रहती हूँ हमेशा कि एक समाज का पर्सपेक्टिव होता है और एक एक्चुअल पर्सपेक्टिव होता है। जो समाज है वो बहुत खुश है आपको डिपेंडेंट बनाने में, समाज बहुत खुश है कि आप हर चीज़ उनके हिसाब से करो। अगर आपको वो ही करना है, वो चूज़ करना चाहते हैं तो बिल्कुल फिर समाज के गेम्स, समाज के रूल्स अप्लाई होते हैं। लेकिन अगर उससे बाहर निकलना है तो उसके लिए आपको इंडिपेंडेंट होना होगा, और इंडिपेंडेंट होने के लिए समझना होगा कि कहाँ पर गड़बड़ हो रही है, कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पर मैं फंस रहा हूँ और मुझे उस चीज़ों से कैसे निकलना है।